हरिओम। स्वागत करते हैं आप सभी का इस गीता ज्ञान चर्चा में। आज अध्याय पांच और श्लोक 26 की चर्चा से प्रारंभ करते हैं। भगवान कह रहे हैं कि काम क्रोध से रहित होकर जीते हुए चित्त वाले आत्मज्ञान प्राप्त पुरुष सब ओर से ब्रह्म निर्वाण में ही बरतते हैं। काम क्रोध से रहित होकर, ये काम और क्रोध व्यक्ति के अंदर गहरे में पड़े होते हैं। ये ऊपर ऊपर तो केवल दिखता है, असलियत में इनकी जड़ें तो बहुत ही ज्यादा गहराई में होती है। कई बार हमको ऐसा लगता है कि मुझे तो गुस्सा है ही नहीं, मुझे तो काम वासना उठती ही नहीं है, लेकिन वो केवल ऊपर के सतह पर ऐसा लगने लगता है कि व्यक्ति यदि एक महीना क्रोध ना करे, दो महीना क्रोध ना करे, तो शायद वो ऐसा समझ ले कि मेरे अंदर क्रोध ही नहीं है, क्रोध खत्म हो गया। हो सकता है वो छह महीने क्रोध ही ना करे, कोई ऐसी स्थिति आए ही ना। तो क्रोध ना होना इसका मतलब ये नहीं है कि क्रोध रहित अवस्था हमारी हो गई। काम वासना का ना होना इसका मतलब ये नहीं कि काम वासना रहित अवस्था हमारी हो गई। असलियत में हमें देखना होगा कि वो क्रोध मेरी गहराई मेरे चित्त में पड़ा है क्या। यदि हम देखें कि जैसे घर में इलेक्ट्रिसिटी है तो आप स्विच ऑन करते हैं, ट्यूबलाइट जल जाती है, पंखा चल जाता है। और आप स्विच ऑन न करें और आप घर को एक महीना, दो महीना, पांच महीना, एक साल बंद करके चले जाएं, तो क्या इलेक्ट्रिसिटी वहां नहीं है? इलेक्ट्रिसिटी वहां है, बस आपको स्विच ऑन करना है। स्विच ऑन करते ही लाइट जल गई। तो इलेक्ट्रिसिटी पहले से ही मौजूद है, केवल उसका प्रकटीकरण करने के लिए आपको स्विच ऑन करना पड़ेगा। अब आप सालों साल घर को बंद करके चले जाएं, लेकिन लाइट तो है। ऐसे ही हमारे अंदर भी यदि आप छह महीने एक साल किसी बात पे क्रोध करें ही ना, तो ऐसा नहीं है कि हम क्रोध मुक्त हो गए, क्रोध रहित अवस्था हमारी प्राप्त हो गई, क्योंकि वो तो अंदर गहरे में कहीं दबा पड़ा है।
और क्रोध की जब परीक्षा होगी तब पता लगेगा कि क्रोध है या नहीं। कोई मेरे अहंकार के ऊपर जब ठेस लगाएगा, चोट मारेगा, मुझे अपशब्द कहेगा, कोई मेरे ऊपर कुछ मट्टी डालेगा, कोई राख डालेगा, तो पता लगेगा कि क्रोध है क्या। कोई अपमान कर दे बहुत ज्यादा तो पता लग जाएगा कि अंदर से क्या उठा। जो अंदर से उठा वही हमारी वास्तविक अवस्था है। विपरीत परिस्थिति होने पर जो भी कुछ अंदर से उठता है, और जितनी बड़ी विपरीत परिस्थिति है जो उस समय गहरे से उठता है, वो हमारा वास्तविक स्वरूप है। उसको समझना चाहिए कि ये मैं हूं। बाकी ऊपर तो मेकअप है, लिपापोती है, ऊपर तो दिखावा है, बनावट है, ऊपर तो हमने बहुत कुछ अपने को अच्छा बनाने के लिए प्रयास किए हैं, शब्दों को सजाया है, संवारा है, बाहर से भी शरीर को सजाया संवारा, लेकिन गहरे में चित्त में पड़ा क्या है? जब गहरे पर ठेस लगेगी, चोट लगेगी, तो गहरे में पड़ा हुआ उभर कर आएगा। तो गहरे में पड़ा हुआ यदि बहुत ज्यादा विपरीत परिस्थिति होने पर भी प्रेम ही उभरे, प्रसन्नता ही हो, कोई नाराजगी ना हो, तो समझना चाहिए कि हमारे अंदर की जो स्थिति है वो अब बदल गई है। अब वो स्थिति नहीं कि पहले जब हम छोटी-छोटी बातों के ऊपर क्रोध करते रहते थे। ये छोटी-छोटी बातों पर हमारे अंदर जो क्रोध की स्थिति है ये है, और ये एकदम नहीं जाती। जैसे जैसे प्रेम बढ़ता चला जाता है वैसे वैसे क्रोध घटता चला जाता है। बिना प्रेम के बढ़े क्रोध का खत्म हो जाना हो ही नहीं सकता। कि मेरे अंदर प्रेम ना हो और क्रोध खत्म हो जाए। अहंकार को ठेस लगते ही क्रोध का पता लग जाता है। विकारों का पता तब लगता है जब ठेस लगती है अहंकार के ऊपर। क्योंकि अहंकार से विकार उपजते हैं, अहंकार से काम उपजता है, इच्छा उपजती है, वासना उपजती है, अहंकार से ही हमारा क्रोध उपजता है। तो यदि हमारे अहंकार में अभी भी वही बिखरापन है तो विकार खड़े हैं। तो भगवान कह रहे हैं कि यदि आपके अंदर ऐसी स्थिति है कि विकार है, काम है, क्रोध है, तो ब्रह्म भाव नहीं है। तो काम क्रोध से रहित अवस्था, अर्थात जितनी प्रैक्टिस हम अपने आप से प्रेम की करते रहते हैं, ज्ञान की करते रहते हैं, जितना हम उस भाव में टिके रहते हैं, धीरे धीरे करते हुए वो क्रोध, वो काम मेरा साफ होता चला जाता है। एकदम नहीं होगा, क्योंकि ये आज का नहीं है, न जाने कितने जन्मों से हमारे साथ ऐसे ही चला आ रहा है। अंदर छुप जाता है, कभी उभर जाता है, कभी ढक जाता है, ऐसी लुका छुपी का खेल चलता रहता है। तो काम और क्रोध से अपने आप को रहित करना है, ये तब होगा जब गुरु का ज्ञान हमारे जीवन में पूरी तरह से अंगीकार हो जाएगा, हम उसको अपना लेंगे। तो काम और क्रोध से रहित अवस्था भगवान कह रहे हैं, वो हमें चेक करना होगा कि जब कोई उल्टा चले तब मैं कैसा हूं। इसलिए कहते हैं कि निंदक नीरे राखिए। कबीर ने कहा है कि जो निंदा करे उनको पास रखो। तो जब वो पास आपके रहेंगे और वो निंदा कर रहे हैं तो आपके अंदर उस समय क्या चल रहा है कि कोई निंदा करे और मेरा मन यदि हिल रहा है तो फिर तो हम बहुत कमजोर हैं, और निंदा होने पर मैं ना हिलूं, तो यदि रोज निंदा हो और मैं ना हिलूं, इसका मतलब है कि निंदा का असर मेरे ऊपर हो नहीं रहा है, मैंने अपने आप को इतना मजबूत कर लिया है। तो निंदक नीरे राखिए, तो निंदक करने वालों को आपके आसपास जरूर हो, लेकिन हम क्या करते हैं, हम निंदा करने वालों को तो दूर कर देते हैं, उनसे तो दुश्मनी बना लेते हैं, ये मेरी बड़ाई क्यों नहीं करता, बाकी सब तो करते रहते हैं, ये बुराई करता रहता है, ये कभी मुझे अप्रिसिएट ही नहीं करता। तो जब ऐसी स्थिति में हम रहें कि अपने आप को ऐसे चारों तरफ से इस माहौल में रहें कि सब मुझे प्रेज करें, मेरा मान करें, सम्मान करें, मेरा बड़ाई करें, मेरी कीर्ति करें, तो मजबूती अंदर से कैसे आएगी? और इसी कारण से कमजोर हो जाते हैं। कमजोर हो जाते हैं वो बच्चे जो उनको केवल और केवल माँ बाप केवल उनकी बड़ाई करते रहते हैं, बड़ाई करते रहते हैं। फिर एक समय आता है जब वो सोसाइटी में बाहर निकलते हैं और वहां पर कोई टोकता है तो उनका दिल बहुत ज्यादा हिल जाता है, अहंकार पर ठेस लगती है, क्योंकि आज तक तो बड़ाई होती आई है। तो विपरीत परिस्थितियां घटने पर यदि क्रोध ना उपजे तो, तो क्रोध से रहित अवस्था हो गई है हमारी। तो भगवान कह रहे हैं काम क्रोध से रहित होकर जीते हुए चित्त वाले। अब जो चित्त है हमारा, चित्त का मतलब है मन, बुद्धि, अहंकार, पूरी तरह से जो हमारा अंतःकरण है, या यूं कहें कि चित्त से उठने वाला जो भी फुरना है, जो भी वृत्ति है, जो भी कुछ उठता है अंदर से, कोई इच्छा उठ रही है, कोई वासना उठ रही है, कोई विकार उठ रहा है। अब या तो हम उसके साथ हो लेते हैं या उसको हम कंट्रोल कर लेते हैं, उसको जाने देते हैं। जीतने का मतलब है कि उस, वो आया है, चला गया, उसका हिस्सा नहीं बने, उसको तवज्जो नहीं दी, उसको वैल्यू नहीं दी। अंदर से मैंने ये नहीं चाहा कि मेरी कीर्ति हो, मेरा मान हो, मेरा सम्मान हो, ना मैंने ना मैंने इसके विपरीत चाहा, मैंने कुछ चाहा ही नहीं। अर्थात मैंने पूरी तरह से अपने आप को जो बिखरा हुआ पन था उसको कंट्रोल कर लिया है और सद्गुणों का प्रवाह अंदर से पूरी तरह से बाहर की तरफ हो रहा है। तो जीता हुआ चित्त मतलब जिसके चित्त जिसको हिला ना पाए, दुखी ना कर पाए, परेशान ना कर पाए। अभी यदि हम अपने आप को देखें तो बैठे बैठे हम दुखी क्यों हो जाते हैं, क्यों बैठे बैठे हम सुख में आ जाते हैं? क्योंकि चित्त में जो विचार चला हमने उससे अपने आप को एक किया। अच्छा विचार हमने अपने अंदर जब लेकर आए तो उसने सुख दे दिया, बुरा विचार लेकर आए तो दुख दे दिया। तो हमारा चित्त हमने जीता थोड़ी है, चित्त तो हारा हुआ है, चित्त तो चल रहा है वासनाओं पर, इच्छाओं पर। मैं चित्त को जीत जाऊं कि चित्त से जो भी उठे फुरना, वासना, इच्छा, काम, क्रोध, लोभ, मोह, जो भी कुछ उठ रहा है अंदर से, वो मुझे हिलाए ना, वो मुझे परेशान ना करे, वो मुझे दुखी, हताश, निराश ना करे, वो मुझे अहंकार से ना भर दे, वो मेरे अंदर कर्ता भाव पैदा ना कर दे। क्योंकि हमारा चित्त ही सब कुछ है। जो अंदर से उठता है वैसे ही हम बाहर व्यवहार करने लगते हैं। हमारे सारे कर्म हमारे चित्त के आधार पर होते हैं। चित्त से यदि कोई इच्छा उठी कि ये काम करना है तो आप करने लगते हैं, ये खाना है आप खाने लगते हैं, वहां जाना है आप जाने लगते हैं, शॉपिंग करनी है आप शॉपिंग करने लगते हैं। जो उठा अंदर से बस आप उसके पीछे हो लिए। अब जो उठा उसके पीछे यदि हम हो लिए तो चित्त मालिक या हम मालिक, चित्त जीता या हम जीते। चित्त ने जो कहा हमने पूरा किया तो चित्त जीता है, चित्त ने जो कहा और हमने विवेक से देखा तो हम जीते हैं। आवश्यकता है, जरूरी है, मेरे मित्र की तरह ये ख्याल है, मुझे हर स्तर पर ऊंचा उठाएगा। इन सब बातों का निरीक्षण करते हुए उसके बाद जब हम उसमें जाते हैं तो हम जीते हैं। हम हर चित्त के फुरने की तरफ दौड़ते नहीं, बल्कि जो जरूरत है, आवश्यकता है, महत्वपूर्ण है, हम केवल उसको लेते हैं। तो भगवान कह रहे हैं कि जीते हुए चित्त वाले आत्मज्ञान प्राप्त पुरुष सब ओर से ब्रह्म निर्वाण में ही बरतते हैं।
आत्मज्ञान से प्राप्त पुरुष। अब देखो, काम क्रोध नष्ट पहले हुआ, उसके बाद चित्त को जीता और आत्मज्ञान, या यूं कहें कि आत्मज्ञान प्राप्त होते ही चित्त हमारे वश में आ जाता है और काम क्रोध नष्ट हो जाते हैं। एक है नीचे से ऊपर की तरफ यात्रा करो, एक है सी, सीधा आत्म भाव में आकर हम नीचे की जो स्थिति है वो सारी अपने आप मैनेज होती चली जाती है। तो यहां पर दो तरीके होते हैं हमेशा साधना के लिए। साधना में दो ही तरीके होते हैं, या तो ऊपर से जाओ या नीचे से जाओ, या तो सांख्य योग पकड़ो या कर्म योग पकड़ो। और भगवान भी सांख्य योग और कर्म योग की ही बात कर रहे हैं। भगवान बात कर रहे हैं कि या तो सीधे अपने आप को जान जाओ, ये सांख्य योग है, और या फिर कर्म करो, उस स्थिति को पाने के लिए कर्म करो। तो या तो सीधे ऊपर से आओ या नीचे से जाओ, इसके अलावा कोई तीसरा उपचार है ही नहीं, तरीका है ही नहीं। तो इसलिए भगवान यहां पर आत्मज्ञान प्राप्त पुरुष सब ओर से ब्रह्म निर्माण में ही बरतते हैं। तो ऐसा व्यक्ति जो है वो ब्रह्म भाव में बना रहता है। यह है 26वां श्लोक। अभी आपका कोई प्रश्न उठ रहा हो तो उस पर बात कर सकते हैं।
जी बिल्कुल गुरु जी, नमस्कार गुरु जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Speaking Tree के फेसबुक लाइव में, और आप सभी दर्शकों का भी मैं स्वागत करती हूँ।
हरिओम।
आपके साथ मैं हूँ ला गोस्वामी। तो सवाल आने शुरू हो गए हैं गुरु जी, जैसा कि हम लगातार देख रहे हैं, पांचवें अध्याय से हमने शुरू किया था और अब हम छब्बीसवें श्लोक पर पहुंच गए हैं। दिव्या सवाल कर रही हैं गुरु जी कि क्या पूर्व जन्म के संस्कारों का असर व्यक्ति के वर्तमान आचरण में भी दिखता है?
हाँ, पूर्व जन्म के संस्कारों का असर व्यक्ति के वर्तमान आचरण पे अवश्य दिखता है, सीधे तौर पर दिखने लगता है, दिखेगा ही दिखेगा, क्योंकि वो प्रारब्ध है हमारा। पूर्व जन्म के किए गए कर्म में से एक हिस्सा प्रारब्ध बनता है जो हम इस जन्म में भोगते। तो जो हम भोग रहे हैं पहले से मिला हुआ है। जब मृत्यु होती है तो तीन चीजें डिसाइड होती हैं, जाति, आयु और भोग। अर्थात कौन सी योनि मिलनी है, उसमें कौन से भोग मिलने हैं और उसमें कितनी उम्र मिलनी है, ये तीन चीजें निर्धारित हो जाती हैं। तो जाति, आयु, भोग के आधार पर हम ये जीवन जी रहे होते हैं, अर्थात पूरा पहले जन्म के आधार पर। तो वहां पर जो कर्म किया है उस कर्मों में से जो फल है कुछ हिस्सा इस समय भोगने के लिए मिल जाता है। अब उस भोगने के लिए हमें कुछ करना नहीं है, इसलिए कोई अमीर परिवार में जन्म लेता है, कोई गरीब में, कोई पूरी तरह से धन के लिए ही परेशान रहता है, किसी के पास धन बहुत होता है, किसी के पास स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, कोई स्वास्थ्य के लिए ही बचपन से ही परेशान है, उसका स्वास्थ्य ही ठीक नहीं है। तो बहुत सारी बातें विभिन्नता जो है वो दर्शाती है कि पूर्व जन्मों के कर्मों के फल अभी भोगे जा रहे हैं। तो वो हमारे हाथ में नहीं है, वो भोगना ज़रूर है, लेकिन इस जन्म के कर्म हमारे हाथ में है। तो क्यों ना इन, इस जन्म के कर्मों को हम ध्यान दें, ताकत दें, बल दें और उसको व्यवस्थित तरीके से निष्काम भाव से करें, जिससे अब कर्मों के फल ही ना बने।
जी गुरुजी। अरुण एक हमारे दर्शक हैं, उनका सवाल ये है कि गुरुजी आपने क्रोध की बात करी कि अ, क्रोध नहीं करना चाहिए या क्रोध अ, आपके अंदर नहीं है, ये बात तब पता चलेगी जब कोई खराब सिचुएशन आएगी और तब आप कैसे रिएक्ट करेंगे। तो अरुण का सवाल ये है गुरुजी कि अगर कोई मुझ मेरे ऊपर गर्म पानी डाल रहा है या कोई अगर मुझे हर्ट कर रहा है तब भी मैं क्रोध ना करूं, तो ये तो ह्यूमन टेंडेंसी है, ये तो एक्शन का रिएक्शन है, फिर हम कंट्रोल कैसे करें?
नहीं, एकदम आप कहें कि मैं पहले ही दिन क्रोध कंट्रोल कर लूँ तो ऐसा तो नहीं होगा। ये तो धीरे धीरे करने वाली साधना है।
जी।
बच्चा कहे कि पहले ही दिन में गुटलियों चलना ना सीखो, केवल दौड़ना शुरू कर दो, तो वो तो नहीं होगा। पहले दिन आप कार लेकर 120 की स्पीड पे बिना सीखे नहीं चला सकते। साइकिल को भी कुछ दिन के लिए पहले प्रैक्टिस करनी पड़ती। ऐसे ही प्रेम के भाव में जैसे जैसे आप आते चले जाते हैं, वैसे वैसे आप पाएँगे कि क्रोध आपके अंदर से जाता चला गया। क्योंकि ये एक्शन का रिएक्शन है, हम रिस्पॉन्ड नहीं करते, हम रिएक्ट करते हैं। रिस्पॉन्ड एक अलग प्रक्रिया है, वो सोच समझकर विचार से, विवेक से आंसर आता है। रिएक्शन हमारे चित्त में पड़े हुए एकदम जो विकार है उसके आधार पर आता है। तो रिस्पॉन्ड जितना आप बढ़ाते जाएँगे वैसे वैसे आपका रिएक्शन धीरे धीरे कम होता चला जाएगा। रिस्पॉन्ड में बुद्धि जगी है, रिएक्शन में मन ही मन है केवल, कि किसी ने कुछ कहा पलट के हमने कुछ कह दिया, बुद्धि का प्रयोग ही नहीं किया। तो रिएक्शन हमें कहीं पहुंचाएगा नहीं, लेकिन जो रिस्पॉन्ड है वो धीरे धीरे उस रिएक्शन से ऊपर उठा देगा और वो हमें बताएगा कि क्या सही है क्या गलत है। एक्शन तो बाहर से आएगा ही आएगा। क्या क्या रोकोगे, किस किस को रोकोगे, कहाँ तक रोकोगे? क्यों ना अपनी प्रैक्टिस कर ली जाए, क्यों ना कुछ ऐसा कर लिया जाए जिससे उसका असर मेरे ऊपर ना आए। आए तो कम आए, और धीरे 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 हम अपना रास्ता ले लें। हम अपना रास्ता ले लें कि कोई पानी डाल रहा है तो हम क्यों ना किनारे से निकल जाए। हमने भी तो किसी ना किसी ने रूप पे उसके ऊपर पानी डाला होगा, कुछ बोला होगा, अब उसका प्रतिफल आ रहा है। हम अपने कर्म को भूल जाते हैं लेकिन दूसरे के कर्म को याद करते हैं कि इसने ऐसे कहा।
लेकिन यदि ये देखे कि मैंने ही उसके लिए कुछ विरोध रखा ही नहीं, मेरे ही अंदर कोई नकारात्मकता है ही नहीं, मेरे ही भाव पूरी तरह से शुद्ध हैं, तो आप देखेंगे प्रकृति भी पूरी तरह से उसी हिसाब से बहने लगेगी, लोग भी आपसे उसी तरह से आचरण करने लगेंगे। अब हम ही एकदम फना उठा लेते हैं तो लोग तो फिर डंडा लेकर आएंगे ना। तो हमारा, हम अपने नहीं देखते, दूसरे का देखने लगते हैं। यहां पर बात है सारी अपना देखने की, कि हम क्यों ना अपने प्रेम में अपने आप को लेकर आए। वो क्रोध का जीवन कुछ जीवन थोड़ी होता है फिर, वो तो फिर कोई हिलाएगा मिलते रहेंगे, कोई क्रोध कर, करवा देगा हम करते रहेंगे। तो जी, पूरा जीवन क्या क्रोध से ही निकल जाए? क्या पूरा जीवन हम साइकिल चलाना सीखे ही ना? लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते चले जाते हैं, वो क्रोध भी ऐसे साफ होता चला जाए, कम कम होता चला जाता है, क्योंकि विवेक जग जाता है और वो बता देता है कि क्या सही क्या गलत। क्रोध करना नहीं, क्रोध हो ऐसे हो कि अंदर ना हिले, क्रोध हो कि सामने वाले को सिखाने के लिए हो। जैसे बच्चे को मां डांटती है, लेकिन क्रोध उसका ऊपर का होता है, अंदर का नहीं। अंदर से प्रेम है, ऊपर से क्रोध है। क्रोध हिलने वाला ना हो, दिल और दिमाग को ना हिला दे, आपके ईईजी और ईसीजी को ना हिला दे। क्रोध ऐसा हो कि ब्लड प्रेशर पर असर ना आए, क्योंकि वो केवल आर्ट हो। जी।
आगे के श्लोकों पे हम बढ़ते हैं गुरुजी। उससे पहले बस दर्शकों को ये बताना चाहूंगी कि हम अभी काफी देर के लिए 9 बजे तक लाइव जुड़े हैं सुरक्षित गोस्वामी जी के साथ। तो आप लगातार कमेंट बॉक्स में अपने सवाल, आपको कोई भी परेशानी हो या गीता के इस 5वें अध्याय से जुड़ा आपका कोई भी सवाल हो, आप सेशन सुन रहे हैं, कमेंट बॉक्स में सवाल जरूर करिए। गुरुजी।
तो भगवान फिर आगे अब और गहरी बात कर रहे हैं और भगवान कह रहे हैं अध्याय 5 का 27 और 28वां श्लोक, शब्द आदि बाह्य विषयों को बाहर ही रोककर दृष्टि को भ्रगुटी के मध्य में केंद्रित करके नासिका में चलने वाली प्राण और अपान वायु को सम करके इंद्रियों, मन और बुद्धि को वश में कर जो मोक्ष परायण मुनि इच्छा, भय और क्रोध से रहित हो गया है, वह सदा मुक्त ही है। तो इसमें दो बातें बता रहे हैं भगवान। एक बात है कि ध्यान करना कैसे। तो ध्यान करने से पहले इच्छा, भय और क्रोध, ये तीन चीजें बड़ी महत्वपूर्ण है जिसको हमें जाननी है, समझनी है। क्योंकि इच्छा में हम बाहर की ओर दौड़ते हैं, भय फ्यूचर का लगा रहता है, जो है वो चलाना जाए, और क्रोध है कि जो मैं चाहता हूं उसमें रुकावट पैदा हो जा हो जाती है, तो क्रोध पैदा होता है। तो ये तीन इच्छा, भय और क्रोध हर व्यक्ति के अंदर है ही।
तो इच्छा, भय और क्रोध से रहित अवस्था कैसे हो, उसके लिए भगवान कह रहे हैं कि अपने अंतरतम में उतरना चाहिए। बिना ध्यान किए हम ऊपर नहीं उठ सकते इच्छाओं से, निरीच्छा नहीं हो सकते, निर्भय नहीं हो सकते। क्रोध से ऊपर उठकर प्रेम के भाव में हम नहीं आ सकते। तो कैसे करें फिर ध्यान? तो भगवान कह रहे हैं शब्द आदि बाह्य विषयों को बाहर ही रोककर। अभी जो शब्द आदि बाह्य विषय है, बाहर के जो शब्द हैं, बाहर की जो गंध है, बाहर का जो रूप है, बाहर का जो टच है, बाहर से जो हमारे अंदर पूरी तरह से ज्ञान जा रहा है, सूचनाएं जा रही हैं। देखो, बाहर से सूचनाएं आती है, अंदर से ज्ञान आता है। ज्ञान बाहर से नहीं, बाहर से तो केवल बाहर की बातों की जानकारी मिलती है। आत्मा का ज्ञान तो भीतर से बाहर की तरफ प्रकट होता है। तो कैसे जाए भीतर जिससे वो हमारे अंदर ज्ञान प्रकट हो जाए? तो भीतर के ज्ञान को प्रकट करने के लिए पहले बाहर की सूचनाओं से तो अपने आप को हटाना होगा। यदि सूचनाओं से ही अपने आप को नहीं हटाया तो सूचनाएं हमको व्यस्त कर देंगी, उलझा देंगी, फंसा देंगी, अटका देंगी। तो सूचनाओं का माध्यम है इंद्रियाँ। तो ये इंद्रियों को रोकना है सबसे पहला स्टेप। इसलिए जब हम ध्यान में बैठते हैं तो ध्यान से पहले कुछ प्राणायाम के अभ्यास में भी हम, जैसे भ्रामरी प्राणायाम आप करते हैं तो उसमें कान बंद कर लेते हैं, आंख बंद कर लेते हैं, नाक बंद कर लेते हैं, मुंह बंद कर लेते हैं और कोशिश करते हैं कि पूरी तरह से इन पर फिर दबाव डालते हैं कि जो द्वार है ये बंद हो जाए। गांधी जी के तीन बंदर भी वही बता रहे हैं कि जो द्वार हैं वो बंद हो जाए। लेकिन ये हमने किए हैं, ये हुए नहीं हैं, और ध्यान में ये करने नहीं पड़ते, ये हो जाते हैं कि आंखें बंद की हैं, पूरी तरह से अपने आप को लयबद्ध किया है, इकट्ठा किया है कि बाहर की आवाज यदि है भी तो आपको डिस्टर्ब ना करे, उसको एज it is accept किया है। तो पूरी तरह से स्वीकार भाव के साथ जब हम ध्यान में बैठते हैं तो इंद्रियों का प्रभाव हमारे ऊपर नहीं होता। अभी तो हमने कान बंद किए और कान बंद करके बाहर की आवाज नहीं आती। हमने आंख बंद की तो बाहर का रूप नहीं दिखाई देगा। हमने नाक बंद किया जिससे बाहर के कोई गंध हमारे अंदर ना जाए। हमने मुंह बंद किया जिससे कोई स्वाद अंदर ना जाए, और इस तरह से बैठ गए। षण्मुखी मुद्रा भी कर ली कि हमने सारे द्वारों को बंद कर लिया। ये किया, और ये कई बार प्रारंभ में करना होता है, इसलिए एकांत स्थान पर ध्यान किया जाता है कि जहां पर कुछ देखने के लिए ऐसा ना हो कि जो मुझे प्रभावित करे, कुछ ऐसा गंध ना हो, कोई ऐसा टच कोमल स्पर्श ना हो, कोई ऐसा स्वाद ना हो, आराम से एकांत में बैठकर ध्यान हो कि इंद्रियां लालायित ना हो विषयों की तरफ, वो दौड़े ना विषयों की तरफ। तो भगवान भी कह रहे हैं कि शब्द आदि जो बाह्य विषयों को बाहर ही रोककर, अब वो अंदर ना आए। दिन भर तो अंदर ही, बाहर की सारी बातें अंदर जाती रहती हैं, कहाँ रोकते हैं? घर के दरवाजे बंद कर लेते हैं, बाहर फिजिकली हम किसी को अंदर नहीं आने देते। कितना अच्छे तरीके से हम अपने घर का ध्यान रखते हैं, खिड़की दरवाजे बंद करते हैं, लेकिन ये खिड़की दरवाजे तो खुले ही हैं, ये कहाँ बंद करते हैं कि आवश्यकता हो तो खोले, नहीं तो बंद। इनका कंट्रोल हमारे हाथ में नहीं है। इनका दरवाजा खुल गया तो खुल गया, अब ये बाहर की तरफ ही भागता रहेगा। तो क्या करना है? भगवान कह रहे हैं कि इनको रोकना है, रोकना है। ये रोकने की प्रक्रिया बड़ी महत्वपूर्ण है। ये प्रकार की ऐसी पतंजलि की साधना में कि विषय और इंद्री जो जावे, अपने स्वादन को ललचावे, तिनकी और न जाने देही, प्रत्याहार कहावे यही। कि इंद्रियां विषयों की ओर जाती हैं और ललचाती हैं, उनकी ओर जो जाने नहीं देता, वो जो प्रैक्टिस है वो प्रत्याहार है। अर्थात इंद्रियां जो बाहर की तरफ जा रही हैं उनको रोककर अपने मन में स्थापित करना। भगवान उसी प्रैक्टिस की बात कर रहे हैं। और वो कैसे होगा? वो होगा दृष्टि को भ्रगुटी के मध्य में केंद्रित करके नासिका में चलने वाले प्राण और अपान वायु को सम करके। अब एक बैठने की स्थिति बता रहे हैं भगवान कि भ्रगुटी को अपने आंखों के बीच में यहां पर, ये है हमारा आज्ञा चक्र। पूरी तरह से हमारे शरीर में जो सप्त चक्र हैं, कहीं अष्ट चक्र हैं, तो ये आज्ञा चक्र है, ये गुरु स्थान है। सबसे नीचे मूलाधार, फिर मणिपुर, अनाहत, विशुद्ध, आज्ञा। ये जो आज्ञा चक्र है ये ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना तीन नाड़ियों का मिलन स्थान है। ईड़ा नाड़ी हमारे लेफ्ट नासिका में बहती है, पिंगला राइट में बहती है और मध्य में सुषुम्ना बहती है। तो ये जो मध्य में सुषुम्ना बह रही है, और ये जो स्थान है ये ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना का मिलन स्थान है। यहीं पर आकर तीनों नाड़ियां मिलती हैं। तो हम जब प्राणायाम का अभ्यास करते हैं तो कई बार जो प्राणायाम मुद्रा है वो इस तरह से बनाते हैं कि अंगूठा हमारे नाक पर है और जो दो उंगलियां हैं बाकी वो लेफ्ट नोस्ट्रल कंट्रोल कर रही हैं और इंडेक्स और मिडिल फिंगर माथे के बीचों बीच। तो इस तरह से जब उन्हें मुद्रा बनाई तो क्या हुआ कि जो दो उंगलियां हैं ये माथे के बीचों बीच टिकी हुई हैं। तो ये जो माथे के बीचों बीच उंगलियां हैं ये क्यों टिकाते हैं हम? ये असलियत में हमारा आज्ञा चक्र है। ये बड़ा महत्वपूर्ण स्थान है ये आज्ञा चक्र। और ये आज्ञा चक्र ये केवल यही नहीं है, ये इसके बहुत पीछे है कहीं। लेकिन अभी प्रारंभ में हम आज्ञा चक्र का हमें पता नहीं होता, तो हम क्या करते हैं, भ्रगुटी के मध्य में। वो भ्रगुटी का मध्य क्या है, ये भ्रगुटी है, तो इसका जो मध्य है वो ये है। तो ये जो स्थान है, अपनी आंखों को इस तरह से ऊपर की तरफ हम अपनी आंखों को ले जाते हैं, आंखों को ऊपर की तरफ भ्रगुटी के मध्य में यहां पर टिका देते हैं। और जैसे ही हमारी आंखें भ्रगुटी के मध्य में टिकती हैं तो आप पाएंगे कि आंखों की फोकस करते ही इंद्रियां सब इकट्ठी हो गई, पूरी एनर्जी इकट्ठी हो गई, पूरी एकदम एकाग्रता आ गई, एनर्जी अपलिफ्ट होनी शुरू हो गई। तो शुरू में हम यहां पर अपनी आंखों को टिका लेते हैं, ठहरा लेते हैं। और ये भ्रगुटी के मध्य ये जो स्थान है ये इस तरह से, तो यहां पर टिकाना है पहली बात। दूसरा, भगवान कह रहे हैं कि जो प्राण और अपान, प्राण और अपान वायु को सम करके, अब, अब हमारी नाक से एक सांस बह रही है, आ रही है, जा रही है, प्राण आया और प्राण गया, सांस का आना और सांस का जाना। जो श्वास का आना है वह प्राण है और जो जाना है वो अपान है। निकल जाना अपान है, आ जाना प्राण है। अपान वायु और प्राण वायु, जैसे ही अंदर आई श्वास तो वो हम अंदर से जुड़े, और जैसे ही बाहर गई श्वास तो हम बाहर प्रकृति से जुड़े। ऐसे हम प्रकृति से जुड़ रहे हैं अपने शरीर को पूरी तरह से। तो एक कर रहे हैं हम प्रकृति से अपने आप को जोड़कर। तो प्राण और अपान को सम करना है, चूंकि ये सम की प्रक्रिया हमारे मन को सम कर देती है, जैसे हमने पिछली बार भी चर्चा की थी। तो मन में जैसी स्थिति होती है वैसे हमारे श्वास की रिदम होने लगती है, हल्की, भारी, तेज, टूटकर एक रिदम के साथ में। तो जैसे जैसे मन ठहरने लगता है, हमारी भ्रगुटी के मध्य में हमारी आंखें स्थापित होने लगती हैं, फोकस हो जाता है हमारा पूरी तरह से मन। तो वैसे ही क्या होता है, हमारा जो श्वास है वो बहुत ही रिदम के साथ बहना शुरू हो जाता है।
और फिर कह रहे हैं, इंद्रियों, मन और बुद्धि को वश में करके मोक्ष परायण इच्छा, भय और क्रोध से रहित हो गया है, वो सदा मुक्त है। तो ऐसी स्थिति में जब हम बैठते हैं और अपने श्वासों को सम करते हैं, ये श्वासों के सम करने की एक प्रैक्टिस है कि बैठ जाओ अपने ध्यान को अपनी भ्रगुटी के मध्य करके और श्वासों को सम करना शुरू कर दो। आप पाएंगे आपका मन, आपकी इंद्रियां ठहरती चली गई, काम, क्रोध, लोभ, मोह सबसे ऊपर उठने लगे, इच्छा, भय धीरे धीरे शांत होते चले जाएंगे। इसलिए ध्यान के अभ्यास लगातार करते रहने से अंदर की सफाई प्रारंभ हो जाती है और एक मुक्त भाव में हम अपने आप को ले आते हैं। तो ये एक प्रैक्टिस है जिसको हमें रोज करना होगा, क्योंकि बाकी तो सब बातचीत है। यहां से भगवान प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं और आगे छठे अध्याय में और प्रैक्टिस कैसे और गहरे स्तर पर प्रैक्टिस हमारी हो उसकी बात कर रहे हैं। तो इस तरह से ये 27वां और 28वां श्लोक बड़ा ही महत्वपूर्ण है रोज के अभ्यास के लिए कि आप सुबह के समय बैठ जाएं, ऐसी जगह बैठे जहां पर आपको कोई डिस्टर्ब ना कर रहा हो, इसलिए सुबह जल्दी उठ जाएं। और सुबह जल्दी उठकर एक कोने में कि कोई घंटी ना बजे, मोबाइल ना बजे, बाहर का कोई दूध, अखबार, कोई इस तरह से आपको डिस्टर्ब ना करे, और बैठ जाएं अपने साथ। और आप पाएंगे धीरे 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 आपका मन ठहरना शुरू हो गया। हो सकता है शुरू में ध्यान ना लगे, लेकिन करते रहने से, लगातार एक निश्चित समय, एक निश्चित स्थान होते रहने से और पूरा समर्पण भाव के साथ में जैसे जैसे आप ध्यान में बैठना प्रारंभ करेंगे, वैसे वैसे यह जो अभ्यास है वो पक्का होता चला जाएगा, अंदर की सफाई होना प्रारंभ हो जाएगा। जो भगवान बात कर रहे हैं भय की, इच्छा की और क्रोध की, वो धीरे धीरे केवल इस प्रैक्टिस के माध्यम से शांत हो जाएगी। वैसे हम चाहें कि मेरा गुस्सा शांत हो जाए, नहीं होगा, हो ही नहीं सकता। हमने कुछ तैयारी नहीं की तो वो कैसे होगा। ये एक प्रैक्टिस है जो रोज करनी है, क्योंकि न जाने कब से हम क्रोध करते आए हैं, कब से हम डरे हुए हैं, कब से हम लोभ में हैं। ऐसे ही इसकी प्रैक्टिस लगातार करते जाओ। सुबह करो, रात को सोने से पहले करो, दिन में कभी खाली समय हो बैठ जाओ 5 मिनट के लिए, जाता क्या है। खाली भी तो बैठकर मोबाइल में कुछ ना कुछ ढूंढते रहते हैं, कुछ है थोड़ी उसमें, हम बाहर भाग रहे हैं, इसलिए मन बहुत बिखर गया है। क्यों ना बैठ जाओ अपने साथ, भ्रगुटियों को मध्य में लाओ, आज्ञा चक्र पर फोकस करो और श्वास को महसूस करना शुरू करो, क्योंकि श्वास में बहुत गहराई है, श्वास का विज्ञान बहुत ही ज्यादा गहरा विज्ञान है।
ये श्वास ही मुझे आत्मा तक पहुँचाने में सहायक हो जाएगा। ये श्वास ही मुझे प्रकृति से जोड़ रहा है, ये श्वास ही जीवन दे रहा है, ये श्वास ही आत्मा तक अपना संबंध साधे हुए है। तो ये श्वास जैसे जैसे हम और गहरे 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 स्तर पर जाते चले जाते हैं, वैसे वैसे आप पाएँगे कि ये प्राण ही है जो मेरे मन को, इंद्रियों को, बुद्धि को हर स्तर पर एकाग्र करता चला जाएगा। ये प्राण शक्ति यदि इसको हम साध लें, जिसको भगवान सम की बात कह रहे हैं कि यदि हम इसको सम कर लें किसी भी तरीके से, और ये सम ऐसे नहीं होगा, क्योंकि अभी तो हमें पता ही नहीं है कि सांस कब आया कब गया। सांस पर ध्यान आते ही तब पता लगता है कि आया या गया, लेकिन वो सांस पर ध्यान टिकता कहाँ है। आप देखना कभी सांस पर ध्यान आप करने बैठो, आप बैठ जाओ कि मुझे ध्यान लगाना है सांस पर और देखना है सांस को कि वो कब आया और कब गया। आप देखना थोड़ी देर में, एक मिनट तो बहुत दूर की बात है, कुछ ही सेकंड में आपका मन भाग जाएगा। हम <clears throat> अनुभव ही नहीं कर पाएँगे कि मेरा श्वास पर जो ध्यान था वो कैसे निकला, कैसे स्लिप हो गया, कैसे फिसल गया, लेकिन वो फिसल जाएगा। तो बार बार फिर से वो जो श्वास आ रहा है जा रहा है, मन को जितना श्वास पर टिकाएँगे श्वास उतना सम होता चला जाएगा। अन्यथा ये विषम बहता हुआ श्वास ही बंधन है, रोग है, मन की नकारात्मकता है। सारे विकार जितने भी होते हैं उन सब में हमारा श्वास विषम बहने लगता है। विकार मतलब बहता हुआ विषम सांस, निर्विकार मतलब बहता हुआ सम श्वास। श्वास जब जितना सम होता जाएगा और वो तब होगा जब हम ध्यान में उतरेंगे। बिना ध्यान के श्वास का सम होना संभव है ही नहीं। जैसे जैसे अंतर्मुखी यात्रा प्रारंभ होगी, जैसे जैसे अपने अंदर से जुड़ते चले जाएँगे, जितने गहरे उतरते चले जाएँगे, उतना श्वास हमारा सम होता चला जाएगा। कैसे पता लगे कि व्यक्ति कितना गहरे उतरा है? केवल उसका श्वास बता सकता है कि वो कितना गहरे है। ये परीक्षा है। गुरु श्वास को देखकर ही परीक्षा कर लेते थे कि शिष्य के अंदर की स्थिति कैसी चल रही है। श्वास का एक रिदम के साथ गहराई से सम होकर बहना, ऐसे बहना कि जैसे पूरी की पूरी शक्ति, पूरा का पूरा व्यक्तित्व केवल श्वास पर इकट्ठा हो गया हो। और साधक हमेशा श्वास पर ही ध्यान रखते हैं। वो उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, खा रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन ध्यान श्वास पर टिका हुआ है। जैसे जैसे ध्यान श्वास पर टिकना शुरू हो जाएगा, वैसे वैसे मन की विपरीत परिस्थितियाँ अपने आप खत्म होती चली जाएँगी।
कितना भी तनाव हो, आप अपने ध्यान को श्वास पर ले आए, बैठ जाए थोड़ी देर के लिए ध्यान में। क्रोध हो रहा हो, आप बैठ जाएँ ध्यान में। कोई भी विकार उठा हो, मन अस्त व्यस्त विचलित क्यों ना हो गया हो, निर्णय न ले पा रहा हो, बिखर गया हो मन, केवल आप अपने श्वास पर फोकस करना शुरू कर दीजिए, केवल देखना शुरू कर दीजिए। आप पाएँगे कि जैसे जैसे आप अपने श्वास के साथ जुड़ते जा रहे हैं, वैसे वैसे आपका मन जो बिखर रहा था वो सधना शुरू हो गया। बहुत ही सिंपल प्रैक्टिस की बात भगवान यहाँ पर कर रहे हैं। इससे सरल और कुछ हो ही नहीं सकता कि श्वास कब आया प्राण और कब गया। ये प्राण और अपान जो विज्ञान भैरव तंत्र में ध्यान की 112 विधियों का वर्णन है, वहाँ पर पहली विधि यही है कि श्वास के आने और जाने को अनुभव करना प्रारंभ करो। तो प्राण और अपान को कि श्वास जब अंदर गया तो अनुभव करने लगो कि कहाँ तक वो अंदर गया, जब श्वास बाहर निकला तो अनुभव करो श्वास कहाँ तक बाहर निकला। लगातार ये आने और जाने की प्रक्रिया 24 घंटे में 21,600 बार हो रही है। हमें भी लगातार जितना हो सके इसको महसूस करते जाना है, हमारा श्वास सम होता जाएगा। और ये इतनी अनूठी प्रैक्टिस है, मन ठहर जाएगा, इंद्रियाँ ठहर जाएँगी, बुद्धि में निश्चय भाव प्रकट हो जाएगा। और जिस तनाव, क्रोध, चिड़चिड़ेपन, उद्विग्नता की बात हम करते हैं, डिप्रेशन की बात करते हैं, मेंटल हेल्थ की बात हम करते हैं, केवल एक ही तरीका है अपने मन को साध लेने का। मेंटल हेल्थ को और बेहतर कर लेने में केवल प्राण को पकड़ लीजिए, मन कितना भी बिखर गया हो वो ठहरना प्रारंभ हो जाएगा। तो एक अनूठी साधना जिसका अभ्यास हम रोज करेंगे, उसकी बात भगवान यहाँ पर कर रहे हैं। अभी आपका कोई प्रश्न हो तो उस पर बात कर सकते हैं।
बिल्कुल गुरुजी, काफी सारे दर्शकों के कमेंट्स आ गए हैं इतनी देर में। गुरुजी, सबसे पहले आ, सवाल लेने से पहले मैं एक बात अपने दर्शकों के साथ साझा करना चाहूँगी, एक एक्सपीरियंस। आपको अगर याद हो, हमने एक बार आपके साथ एक सेशन किया था, तब आपने मुझे बताया था आज्ञा चक्र पर यहाँ ध्यान लगाने का। काफी एंजाइटी रहती थी मुझे, और आप यकीन नहीं मानेंगे, जब से ये शुरू किया है मैंने सिर्फ यहाँ ध्यान लगाना, नथिंग एल्स, बहुत ज्यादा कुछ नहीं, तब से वो एंजाइटी और वो जो एक हेडेक होता था सर में, जिसका पता ही नहीं था क्यों होता है, वो काफी हद तक चला गया है। तो मैं अपने सभी दर्शकों को बताऊँगी, अगर ये एपिसोड आपका जरा सा भी मिस हुआ है तो इसको दोबारा से आप जाकर देखिए रिकॉर्डेड एपिसोड और साझा करिए सबके साथ, क्योंकि गुरुजी ने जो ये बातें बताई हैं ना, वाकई बेहद कारगर सिद्ध होती हैं। चलिए गुरुजी आगे का सवाल लेते हैं। हमारे एक लाइव दर्शक पूछ रहे हैं, चक्र जागरण से शरीर और मन पर क्या प्रभाव पड़ता है?
चक्रा
जागरण से।
चक्र जागरण से शरीर और मन पर क्या प्रभाव पड़ता है? चक्र जागने की जो विधि है, तरीका है, वो ऐसा बच्चों का खेल है नहीं। ऐसा नहीं कि आप जाएं और जाकर अपने चक्रों को जगा कर आ जाएं। ये कोई शॉपिंग करना नहीं है कि आप जाएं और कुछ सामान खरीद कर आ जाएं। ये एक साधना है, एक अनूठी, गहरी और रहस्य से भरी हुई साधना। वो जो चक्र है वो असीम शक्तियों के भंडार हैं। वो चक्र जागे उससे पहले हमें अपनी शुद्धता करनी होगी, अपनी सफाई करनी होगी। सफाई करनी होगी आहार की, अपने विचारों की, अपने भावों की। हर स्तर पर यदि सफाई हुई नहीं है और चक्र जाग गए और शक्ति जाग गई तो पूरी तरह से शरीर को बिखेर देगी। ऐसा नहीं कि पहले चक्र जगाने हैं, सफाई बाद में करनी है। यदि मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करनी हो तो पहले उस मंदिर को तैयार करना पड़ता है, उसकी साफ सफाई धुलाई करनी पड़ती है, पूरी तरह से उसको सजाना पड़ता है। उसके बाद आप पूजा के माध्यम से उस प्राण प्रतिष्ठा को करते हैं। जब हम बाहर एक मूर्ति को प्रतिष्ठित करते हैं, देवी की मूर्ति बाहर प्रतिष्ठित करनी हो तो एक पूरे विधान है। ऐसे ही चक्र भी एक शक्ति है, वो देवी की मूर्ति अपने अंदर प्रतिष्ठित करनी है और उसका अनुभव करना है। तो जो शक्ति है हमारे भीतर, जो कुंडलिनी है, यदि उसका जागरण करना है तो विधिवत करना होगा, अन्यथा यदि गलत तरीके से उसका जागरण कर लिया तो बहुत ज्यादा फिर जो साधक है उसके मन की स्थिति गड़बड़ा जाती है। यदि वो पहले हमने ईड़ा पिंगला सुषुम्ना नाड़ियों का शोधन नहीं किया और सुषुम्ना विशेष रूप से नाड़ी का शोधन नहीं किया और चक्र जाग गया, कोई शक्ति जाग गई, तो वह शक्ति हमारे लेफ्ट या राइट नोस्ट्रल को एक्टिव कर देगी। यदि लेफ्ट नोस्ट्रल एक्टिव हो गया तो व्यक्ति डिप्रेस हो जाएगा, राइट एक्टिव हो गया तो बहुत ज्यादा क्रोध से भर जाएगा। इसलिए बहुत ऋषि बहुत क्रोध में भरे हुए होते थे और कोई लोग व्यक्ति बिल्कुल डिप्रेस हो जाता है। क्योंकि शक्ति यदि सही प्रकार से उसको रास्ता नहीं मिल रहा है और उसकी सफाई नहीं हुई है और आप जगा कर बैठे हैं तो फिर उसका प्रभाव नहीं होगा। जिसको हम कह देते हैं कि मैंने चक्र जाग जगा लिए, वो चक्र जगाने की बात नहीं है, वो तो केवल चक्र के जगाने की प्रारंभिक अवस्था है जिसको हम कहते हैं कि मैंने चक्र जाग गए। चक्र जागने की प्रक्रिया तो तब होगी जब आप चक्र का साक्षात अनुभव कर रहे होंगे अपने ध्यान की गहराइयों में उतरकर, और आप देख पा रहे होंगे कि ये चक्र है, ये चार कमल दल वाला है, ये छह है, ये बारह है, ये सोलह है, ये दो है, इसका ये रंग है, ये ये अक्षर है, ये वाहन है, ये पूरा एक, एक पूरे का पूरा एक ज्ञान जो भीतर खजाना भरा हुआ है उसका साक्षात आपके सामने हो रहा होगा, तब वो जागरण होता है। अभी पता ही नहीं है कि चक्र क्या है, कहाँ है, किस तरह से है, और हम जाकर जगा लाए चक्र कहीं पर। ऐसे बहुत ज्यादा लोग होते हैं जो चक्र जगा देते हैं। वो तो ऊपर की बात है, उससे क्या होगा।
भला मार्केट से कुंजी खरीद कर आप पढ़कर एग्जाम में पास हो भी गए तो उससे कोई ज्ञान, कोई शिक्षा की वृद्धि थोड़ी हो जाएगी। ये तो एक गहरी साधना है। और जब ये चक्र जागते हैं तो मन पूरी तरह से अमन होने लगता है, असीम शक्तियों से भर जाता है, शरीर निरोगी और हल्का और दैदीप्यमान होने लगता है, पूरी तरह से शरीर और मन पर उसका प्रकटीकरण आने लगता है। तो एक अनूठी साधना है, कभी इसको हम बहुत गहरे स्तर पर चर्चा अवश्य करेंगे।
गुरु जी अगला सवाल लेते हैं। जीत जी सवाल करते हैं कि हम रोज के अपने कार्यों में से समय निकालकर साधना कैसे कर सकते हैं?
कार्यों में समय निकालना कठिन नहीं है, हम व्यस्त कम अस्त व्यस्त जाते हैं। हम वास्तविकता में व्यस्त नहीं है। ऐसा व्यस्तता जो मुझे स्वास्थ्य की तरफ, मस्ती की तरफ ले जाए, वो व्यस्त है। आप काम कितना करते हैं? क्या आप 5 मिनट नहीं निकाल सकते? आप सीरीज कोई, आप किसी टीवी पर जाकर कोई सीरीज देखना शुरू करें तो एक के बाद दूसरा एपिसोड देखना शुरू कर देते हैं। आप एक पिक्चर फिर दूसरी पिक्चर देखना शुरू कर देते हैं। टीवी के लिए हमारे पास समय है, हम उसके लिए नहीं पूछते गुरुजी टीवी देखने के लिए कैसे समय निकालूं। हम ये नहीं कहते व्हाट्सएप पे जाने के लिए कैसे समय निकालूं, फेसबुक पे जाने के लिए कैसे समय निकालूं, इंस्टा पे जाने के लिए कैसे समय निकालूं, हम धंधा करने में कैसे समय निकालूं, चुगली करने में कैसे समय निकालूं, खाली काम क्रोध के लिए कैसे समय निकालूं। हम साधना के सम, के लिए समय निकालने की बात करते हैं, चूंकि मन वहां पर करना ही नहीं चाहता। यदि मन करना चाहे तो समय ना निकले। आप बहुत व्यस्त हैं और शाम को आपको पार्टी में जाना है तो समय निकालते हैं, नहीं निकालते। बहुत व्यस्त हैं, कोई मेडिकल इमरजेंसी है तो समय निकालते हैं या नहीं निकालते। आप कितना भी व्यस्त हो, आपको बाथरूम जाना हो तो समय निकालते हैं या नहीं निकालते। समय तो हमारे हाथ में है, समय हम निकाल सकते हैं, लेकिन आलसी मन कहता है कि समय नहीं है। कहाँ समय है? सुबह से लेकर रात तक सांस लेने का समय नहीं है, हम ये कहते हैं। लेकिन असलियत में समय है, मन जब करना ना चाहे तो वो आलस्य में आ जाता है। आप बैठे हैं अभी, आप सुन रहे हैं हमको, आंख बंद करके ध्यान की अवस्था में उतर जाएं, सुनते रहे वाणी को और उतर जाएं गहरे ध्यान में। आप ये एक घंटा बहुत ही बेहतर समय हो जाएगा जहां पर ज्ञान योग भी हो रहा है, ध्यान योग भी हो रहा है, और आप उसी भाव में ठहर जाएं, फिर अलग से कुछ करने की आवश्यकता नहीं। ये एक घंटा ही काफी हो जाएगा साधना के लिए। आप पाएंगे ये एक घंटा बाकी के 23 घंटे के ऊपर हावी हो जाएगा, लेकिन एकाग्रता के साथ इस एक घंटे को समर्पण के साथ करना। अन्यथा क्या होगा कि हम घर में सारे काम कर रहे हैं, इधर उधर भी हमने कुछ और भी कर रहे हैं और ये भी सुन रहे हैं। साइड में ना हो, जब ये मुख्य हो जाए और आप पूरी तरह से अपने भाव में टिक जाएं कि मैं अपने अंतरतम को अनुभव करूंगा, ध्यान के साथ बैठकर, प्रेम के साथ बैठकर जब आप ये सुने तो अलग से समय निकालने की जरूरत है। समय तो है आपके पास, तभी तो आप हम के साथ, हमारे साथ में सामने रूबरू हो रहे हैं। समय है, बस मन को उसी भाव में रुचि पैदा कर दीजिए। जहाँ मन की रुचि पैदा होती है, मन वहाँ चलने लगता है।
गुरु जी एक्चुअली जीत जी का कहना ये है कि साधना मैं करता हूँ लेकिन सही कर रहा हूँ या गलत, ये उनको कैसे पता चले?
सही कर रहा हूँ या गलत, ये तो जब तक गुरु के सानिध्य में ना हो, बड़ा मुश्किल हो जाता है कि साधना का रास्ता हमारा सही है भी है। लेकिन जो सरल साधना भगवान यहाँ पर कह रहे हैं, वो तो सरल और गलत होने की संभावना ही नहीं है। आप बैठ जाएँ बस ध्यान में और श्वास को आते जाते श्वास को, प्राणपान को देखना शुरू कर दें। कब आया कब गया, मन को पूरी पूरी तरह से टिका दे अपने केवल श्वास के ऊपर। श्वास की गहराइयों में उतर जाए, कुछ कहे नहीं, कुछ करे नहीं, ना श्वास को लंबा करे, ना श्वास को छोटा करे, ना सांस को अंदर रोके, ना बाहर रोके, बस बहते हुए श्वास को अनुभव करना शुरू कर दे। सरल साधना है। साधनाएँ बहुत सरल हैं, लेकिन मन कहीं ना कहीं कुछ ख्याल लेकर आता है और कहता है ये कर लेते हैं साथ। तो अपनी ओर से कुछ ना करे, बस केवल श्वास को देखे, सरल हो जाएगी साधना।
जी बिल्कुल। एक और आखिरी हम सवाल लेंगे। मनीषा जी पूछ रही हैं, गुरु जी बड़ी से बड़ी गलती के लिए भी क्या किसी को माफ कर देना आसान है?
बड़ी से बड़ी गलती के लिए किसी को माफ कैसे करें? यदि नहीं करेंगे हम किसी को माफ, तो आपका मन तो हिलता रहेगा, आपका मन तो हलचल में रहेगा ही रहेगा। हम तो परेशान है ही हैं और हम सोचते रहेंगे कि उसने ऐसा किया था, पता नहीं क्यों किया था, और बैठे हुए परेशान हो रहे हैं। आप उसको माफ इसलिए करो कि आपको आराम में आना है, उसके लिए नहीं, अपने लिए माफ करना होगा। क्षमा उसके लिए नहीं होती, क्षमा तो केवल अपने मन की शांति के लिए होती है। आप आ जाओ क्षमा के भाव में, कर दो माफ अपने अंदर की गहराइयों में। क्योंकि यदि माफ नहीं किया तो गलती उसने की थी, उसका फल तो आप भोग रहे हैं, आप परेशान हो रहे हैं, आप कह रहे हैं कि और दस साल पहले की थी गलती और आप दस साल से लगातार ढोए चले आ रहे हैं उसको, तो क्यों ना उसी समय उसको माफ करके, क्षमा करके अपने दिल को शांत कर दो। जो होना है, जैसे होना है, जिस तरह से होना है, जब होना है, जिसके द्वारा होना है, वो हो जाएगा। वो व्यक्ति माध्यम बना है, उसमें उसका नहीं बल्कि वैसा होना था, ऐसे मान लो, चूँकि हो गया, अब उसको माफ नहीं करेंगे तो हमारा दिल हिलता रहेगा और एक द्वेष पैदा कर लेंगे, और वो द्वेष फिर किसी और से भी कहीं और से भी द्वेष प्रकट हो जाएगा, फिर कहीं और भी प्रकट हो जाएगा, हमारी भाषा में उतार चढ़ाव आ जाएगा, हमारे की मन की स्थिति बदल जाएगी, हमारा हृदय कहीं पूरी तरह से बंद हो जाएगा। क्यों हम किसी की गलती के कारण से अपने पूरे जीवन और पूरे व्यक्तित्व को खिलने से रोक दें? क्यों ना हम अपनी महक में आए, क्यों ना हम माफ करें, क्षमा करें। क्षमावाणी पर्व होता है ना जैन धर्म में तो विशेष रूप से क्षमा करते जाओ। और अष्टावक्र गीता में क्षमा को तो शुरू में ही कहा है अष्टावक्र जी ने राजा जनक को कि पहले क्षमा करो। ये द्वेष ही है जो हिलाता है, ये द्वेष ही है जो अध्यात्म की ऊंचाइयों पर ऊँचा जाने नहीं देता, क्योंकि जिससे द्वेष होता है हम हिलते रहते हैं। इसलिए क्षमा जरूर करो, गलती छोटी हो बड़ी हो, आप क्षमा करते जाओ, आप पाएँगे अंदर का सुकून आपके साथ है ही है। हमें तो अपनी यात्रा को सुगम करना है, दूसरों के कारण से हम अपनी यात्रा को क्यों खराब करें? एक गलती करेगा फिर कोई दूसरा भी आ जाएगा, वो भी कुछ गलती करने लगेगा, तो जीवन भर हम ऐसे ही रहेंगे क्या? इसलिए क्षमा, क्षमा, क्षमा।
गुरु जी, क्या आपको नहीं लगता कि ये पूर्व जन्म का बिहेवियर होता है हमारा? क्या पता हम पूर्व जन्म से यही व्यवहार लेके इस जन्म में आए हैं, तभी हम बचपन से माफ ना कर पाने की एक टेंडेंसी आ जाती है हमारे अंदर।
कोई सिखाता भी नहीं ना क्षमा करो। सबने तो अहंकार सिखाया, सबने तो कहा बदला लो, सबने तो कहा कंपटीशन है, जीतना है। यहाँ सिखाया ही जीतना जाता है, यहाँ सिखाया ही दबाना जाता है, यहाँ सिखाया ही शब्दों की चतुराई जाता है कि कोई ऐसे बोले तो ऐसे बोलो।
लेकिन हम फिर भी
यहाँ प्रेम, नम्रता, करुणा, क्षमा सिखाया कहाँ जाता है? और फिर वही सब चीजें हमारे ऊपर आकर, विनम्रता कौन सिखाता है? वही चीजें आकर सबके हित में रत रहना कहाँ सिखाया जा रहा है? हम तो केवल अहंकार से पोषित होते हैं और जो हमारे अहंकार को जरा सी ठेस पहुँचा दे, हम बिबक जाते हैं, हम बिखर जाते हैं। तो क्यों ना हम क्षमा के भाव में आकर अपने आप को शांत करें। आप रात को सोने से पहले यदि किसी ने आपके साथ कुछ बुरा किया हो, आप उसके बारे में सोचना शुरू करें, देखो आपकी रात की नींद उड़ जाएगी। आप खाना खाने बैठे हैं, स्वादिष्ट भोजन है और आप ले आए उसका ख्याल, आपके खाने में रस चला जाएगा। आप घूमने जाओ कहीं विदेश यात्रा भी और ले आओ उसका ख्याल, तो आपकी सारी यात्रा खराब हो जाएगी। आपका मन डिस्टर्ब हो गया है। हम किसी के कारण से अपने मन को क्यों डिस्टर्ब करें?
बिल्कुल, बिल्कुल।
उसकी करनी वो भोगेगा, हम अपनी करनी में रहें, हम अपने सुकून और शांति में रहें। एक श्लोक और,
आगे के श्लोक लेते हैं गुरु जी। जी बिल्कुल।
तो ये श्लोक पाँचवें अध्याय का अंतिम श्लोक है, 29। भगवान कह रहे हैं कि जो मुझको सब यज्ञ और तपों का भोक्ता, सभी लोकों के ईश्वर का भी ईश्वर और सभी भूतों का सुहृदय जानता है, वह शांति को प्राप्त होता है।
जो मुझे सब यज्ञों और तपों का भोगता। अर्थात ये जो पूरा ब्रह्मांड है, ये पूरा ब्रह्मांड परमात्मा इसमें पूरी तरह से फैला हुआ है। अब यहाँ पर जो भी कुछ हो रहा है, आप यज्ञ करें या तप करें, वो सब इसी ब्रह्मांड में ही तो हो रहा है। इससे अलग आप क्या कर सकते हैं? ब्रह्मांड से अलग जाकर कुछ नहीं कर सकते। आपके सारे कर्म यही तो हो रहे हैं, इससे अलग आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे मछली है, वो जो भी कुछ करेगी वो पानी में ही करेगी, क्योंकि वो पानी में ही है। वो जो भी उसका हिलना डुलना दौड़ना खाना पीना जो भी कुछ हो रहा है, यदि वो तपस्या भी करेगी, यदि मछली कोई तपस्या करने लगे तो पानी में करेगी, कोई यज्ञ करने लगे तो पानी में ही करेगी, क्योंकि पानी में ही जी रही है, वो है ही पानी में, पक्षी है ही हवा में, आकाश में। ऐसे भगवान कह रहे हैं कि मैं पूरे ब्रह्मांड में ऐसे व्याप्त हूँ, क्योंकि मैं ईश्वर का भी ईश्वर हूँ। मैं सब यज्ञों और सारे कर्मों का, सारे जितने भी तप हैं उनका भोक्ता हूँ। सब कुछ मेरे में ही हो रहा है। अर्थात जो व्यक्ति मुझे सब जगह अनुभव करता है और ये देखता है कि सब कुछ परमात्मा में ही हो रहा है, परमात्मा से बाहर यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, जो पाँचों भूत हैं, वो भी उसी परमपिता परमात्मा में ही है। ऐसा नहीं कि परमात्मा केवल कहीं मूर्ति में है, कहीं केवल हमारे ही भीतर है। परमात्मा का कोई साकार रूप नहीं है। प्रकृति उससे पैदा हुई है, ब्रह्मांड उसने रचा है, तो तो उससे भी बड़ा है। सारे में वो है ही है, ऐसे ही है जैसे दूध में मक्खन हर कण में है। अलग से कोई मक्खन थोड़ी दिखेगा, लेकिन वो उसमें है। परमात्मा भी पूरे ब्रह्मांड में रचा है, बसा है, ओमनीप्रेजेंट। तो जो हम साधक इस तरह से परमात्मा को देखता है और ये पाता है कि सारे जो भी भूत हैं, पाँच महाभूत भी परमात्मा में है, सारे यज्ञ परमात्मा में है, सारे भोग परमात्मा में है, सब कुछ परमात्मा में ही है। ईश्वर, और ये जो परमात्मा है वो ईश्वर का भी ईश्वर है। अर्थात जिसको हम, जिस देवता को ईश्वर मानते हैं, यदि हम भगवान राम को ईश्वर मानते हैं तो भगवान राम का ईश्वर कौन है?
कृष्ण को ईश्वर मानते हैं तो कृष्ण का ईश्वर कौन? जो ईश्वर का भी ईश्वर है। अर्थात ईश्वर यहाँ पर जो साकार रूप में जिसको हम ईश्वर कह रहे हैं, तो उस का भी जो ईश्वर निराकार रूप में पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है। एक राम है जो शरीर से हैं, दशरथ के पुत्र हैं, अयोध्या के राजा हैं। एक राम दशरथ का बेटा, एक राम घट घट में लेटा, एक राम का सकल पसारा, एक राम जो सबसे न्यारा। एक राम है जो साकार रूप में प्रकट है और एक है जो निराकार रूप में पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त है। तो जब वो साकार रूप में प्रकट है तो उस ईश्वर का भी जो ईश्वर है, अर्थात जो निराकार है, उस राम के भी जो राम है, उस कृष्ण के भी जो कृष्ण है, जो ईश्वर के भी जो ईश्वर हैं और जो पूरे ब्रह्मांड में विद्यमान है, भगवान कह रहे हैं कि जो उसको जानता है, जो पूरी गहराई से उस परम पिता परमात्मा को जानता है, वो शांति को प्राप्त होता है। जीवन में शांति चाहिए तो परमात्मा के अलावा कोई और तरीका नहीं कि जान लो परमात्मा ही है सब जगह। हर कर्म में परमात्मा ही है, मेरे भीतर परमात्मा, मेरे बाहर परमात्मा। यदि मछली पानी को ढूंढने निकल जाए समुद्र में तो बड़ी मुसीबत हो जाएगी। और ढूंढती रहे ढूंढती रहे, पानी मिलेगा उसको। पानी में ही है और पानी को ढूंढ रही है। इसलिए तो कबीर कहते हैं कि पानी में मीन पियासी, मोहे सुन सुन हावे हांसी रे। कि मुझे सुन सुन के बड़ी हँसी आती है कि पानी में जो मछली है वो प्यास से मर गई, और मछलियाँ प्यास से मर जाती हैं, क्योंकि पानी वो तब पीती हैं जब उल्टी होती है, सीधी पानी नहीं पी पाती। पानी में ही रहकर बिना पानी के मर जाती हैं, वो प्यास है। ऐसे ही परमात्मा चारों तरफ है और हम उसको अनुभव ही नहीं कर पा रहे हैं, और परमात्मा के अलगाव के कारण से कि वो मुझे मिला ही नहीं है, यही एक अंदर अशांति पैदा कर देती है। और है ही परमात्मा सब जगह विद्यमान। जैसे ये भाव हमारे अंदर प्रकट होता है, हम उसी पल शांति को, मुक्ति को, कैवल्य को, मोक्ष को, निर्वाण को, परम पद को प्राप्त हो जाते हैं। अब मैं कुछ अलग से नहीं रहा, मेरे भीतर भी वही, मेरे बाहर भी वही। परम पिता परमात्मा ही है जो सारे भूतों में समाया है, सारे कृत्यों में वही है, ईश्वरों का भी ईश्वर है। अर्थात ये जो श्लोक है ये पूरी तरह से सार के रूप में है।
कि जैसे ही हमारे अंदर ये भाव प्रकट हो जाता है, हम ब्रह्म निर्वाण को प्राप्त हो जाते हैं, ब्रह्म ही हो जाते हैं, अब अलग से नहीं, ब्रह्म ही मैं हो गया। इस तरह से आज ये पांचवा अध्याय पूर्ण होता है और अब हम जो छठा अध्याय है परसों उसकी चर्चा करेंगे, जो बड़े महत्वपूर्ण अध्याय है, आत्म संयम योग। कैसे करना है अपने आप पर संयम, कंट्रोल कैसे करना है, क्या उसके तरीके हो सकते हैं, तो वो हम प्रारंभ करेंगे। और मैं चाहूँगा कि जो भी हम गीता ज्ञान चर्चा के माध्यम से अपने जीवन में इन चीजों को लेकर आए तो वो हमारे लिए बड़ा सार्थक होगा। गीता केवल शब्द नहीं है, ये तो एक जीवन जी जाने की शैली है। इसमें रहना है, इसको अनुभव करना है, इससे अनुभव करके उसी के अनुरूप व्यवहार करना है, तो आप पाएंगे वो भगवान श्री कृष्ण हमारे ही अंतरतम में हैं, वो है ही हैं। जैसे उनकी वाणी पर हम चल रहे हैं वो हमारे लिए प्रकट हैं, और यदि हम उनकी वाणी पे नहीं हैं तो हमारे लिए प्रकट नहीं। हरिओम।
जी गुरु जी, आज समय की कमी थी, बहुत सारे सवाल आए हुए हैं अभी, तो हम उन सभी दर्शकों को बताना चाहेंगे कि आप निराश मत होइए। हम शुक्रवार यानी अगला जो हमारा एपिसोड है उसमें कोशिश करेंगे कि आपके उन सभी सवालों को हम गुरु जी से पूछेंगे। तो बस आखिर में मैं अपने दर्शकों को श्री कृष्ण की कही एक बात से इस सेशन को समाप्त करना चाहूंगी। काम, क्रोध और लोभ ये जीव को नरक की ओर ले जाते हैं, इसलिए इन तीनों का त्याग करना चाहिए। तो अगले एपिसोड यानी शुक्रवार को सुबह आठ बजे हम गुरुजी के साथ फिर से जुड़ेंगे। छठे अध्याय, एक नया अध्याय शुरू होगा, तो एक नई ऊर्जा के साथ इस अध्याय को हम शुरू करेंगे। आप भी हमारे साथ लगातार जुड़े रहिए। शुक्रवार को सुबह आठ बजे देखना मत भूलिए हमारा यानी Speaking Tree का फेसबुक लाइव सुबह आठ बजे सुरक्षित गोस्वामी जी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपने अपनों का ध्यान रखिए।
हरिओम,
नमस्कार।
हरिओम, हरिओम। जय श्री कृष्णा। प्रणाम।